नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार पुनः आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट टार विद alok में। मैं गौरव निरंजन आप सभी का उसी जोश के साथ, उसी ईमानदारी के साथ स्वागत करता हूं एक अगले पड़ाव की ओर, एक नई परीक्षा की ओर जिसका नाम है सुपर टेट। सुगबुगाहट प्रारंभ हो चुकी है। यूपीटीईटी के बाद तुरंत आपको इक्यावन हजार पदों पर शिक्षक भर्ती परीक्षा कराई जाएगी, जिसमें एक पद आपके लिए सुनिश्चित है और उस पद को पाने के लिए पूरा संस्थान आपके साथ खड़ा हो रहा है, पूरा संस्थान आपके साथ लग रहा है। With video classes, doubt session या फिर नोट्स हो, आपकी मैराथन क्लास है, सब कुछ आपको प्रोवाइड की जाएगी इस बैच में, ठीक ना। चलेगा। तो पिछले वीडियो में हमने आपको अक्षांश एवं देशांतर प्रारंभ किया था, जिसमें मैंने आपको अक्षांश समझाया था कि अक्षांश क्या होता है और अक्षांश रेखाएं आखिर हम क्यों पढ़ते हैं, अक्षांश रेखाएं क्या होती हैं, इन सब की बात की थी। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे देशांतर की, क्या आखिर देशांतर क्या है और देशांतर रेखाएं क्या होती हैं, ठीक है ना। तो जैसे कि हमने आपको पहले पढ़ाया था उसी हिसाब से देशांतर रेखाओं की अगर बात करते हैं तो देखिएगा यहां पर ये आपका ग्लोब है और इस ग्लोब पर जो सबसे ऊपर वाला पॉइंट होता है यहां पर नब्बे डिग्री होता है, नब्बे डिग्री नॉर्थ, और यहां पर जो होता है वो होता है नब्बे डिग्री साउथ, नब्बे डिग्री साउथ। और नब्बे डिग्री नॉर्थ को नब्बे डिग्री साउथ से मिलाने वाली एक काल्पनिक रेखा होती है। एक काल्पनिक रेखा एक ऐसी काल्पनिक रेखा होती है जो ग्लोब को अर्थात पृथ्वी को लंबवत रूप से दो बराबर भागों में विभाजित करती है। इस रेखा की अगर बात करते हैं तो इस रेखा का जो नाम है, इस रेखा का जो नाम है, इस रेखा का नाम है प्रधान यामोत्तर रेखा, प्रधान यामोत्तर रेखा, प्रधान यामोत्तर रेखा। और इस रेखा का मान होता है जीरो डिग्री देशांतर। तो अगर बात की जाए जीरो डिग्री देशांतर की, तो जीरो डिग्री देशांतर अर्थात प्रधान यामोत्तर रेखा एक ऐसी काल्पनिक रेखा होती है जो लंबवत रूप से पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती है। इसके आगे वाले भाग को हम पूर्वी गोलार्ध कहते हैं, जिसको हम ई से रिप्रेजेंट करते हैं, और इसका जो दक्षिण पीछे वाला भाग होता है इसको हम डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, जिसको बोला जाता है पश्चिमी गोलार्ध। तो आगे वाला भाग है आपका पूर्वी गोलार्ध और पीछे वाला भाग क्या होता है, पीछे वाला भाग होता है आपका पश्चिमी गोलार्ध। इसी प्रकार हमने अक्षांश भी पढ़ाया था आपको कि काल्पनिक रेखा है जो क्षैतिज रूप से पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट रही है, उसको नाम दिया था जीरो डिग्री अक्षांश, और यह है जीरो डिग्री देशांतर। ये क्या है, जीरो डिग्री देशांतर। तो ध्रुवों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को हम प्रधान यामोत्तर रेखा कहते हैं। इसी को इसका मान जीरो डिग्री देशांतर है, जो ग्लोब को दो बराबर भागों में बांटती है, पूर्वी गोलार्ध में और कौन से गोलार्ध में, और पश्चिमी गोलार्ध में, पूर्वी गोलार्ध और पश्चिमी गोलार्ध।
आगे समझिएगा, यहां पर इस उत्तर ध्रुव को इस दक्षिण ध्रुव से मिलाने वाली जो काल्पनिक रेखाएं होती हैं, उत्तर ध्रुव को दक्षिण ध्रुव से मिलाने वाली जो काल्पनिक रेखाएं हैं, इन काल्पनिक रेखाओं को नाम दिया जाता है, इन काल्पनिक रेखाओं को नाम दिया जाता है देशांतर रेखाएं। क्या नाम दिया जाता है? इनको नाम दिया जाता है देशांतर रेखाएं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि देशांतर रेखाएं क्या होती हैं, तो उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाने वाली काल्पनिक रेखाओं को हम देशांतर रेखाएं कहते हैं। क्या कहते हैं? देशांतर रेखाएं कहते हैं। अगर हम देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी की बात करते हैं तो दो देशांतर रेखाओं की सबसे पहले बीच की दूरी की बात की जाए तो दो, दो बीच की दूरी को समझने से पूर्व आप यहां समझिएगा कि बाबू इस प्रकार से आपका ये जीरो डिग्री अक्षांश होता है, जिसको हम नाम देते हैं विषुवत रेखा। अगर जीरो डिग्री अक्षांश पर आप देखिएगा तो दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी अधिक होती है, लेकिन जैसे जैसे आप ध्रुवों की ओर बढ़ते जाएंगे इनके बीच की दूरी क्या होती जाएगी, इनके बीच की दूरी कम होती जाती है और ध्रुवों पर ये सारी रेखा मिल जाती हैं। तो ध्रुवों पर जो देशांतर रेखाएं होती हैं उनके बीच की दूरी एकदम न्यून हो जाती है, शून्य हो जाती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि सभी रेखाएं एक ही बिंदु से निकल रही हैं और पुनः एक ही बिंदु पर आकर मिल रही हैं। अगर इसी भाग को मैं आपको ऐसे दिखाना चाहूं, इस वाले पार्ट को अगर मैं दिखाना चाहूं तो आपको ऊपर वाला भाग कुछ ऐसा दिखाई देगा। एक ग्लोब है, यहां पर पॉइंट है नब्बे डिग्री और यहां पर जो रेखाएं हैं वो रेखाएं इस प्रकार से आपको दिखाई देंगी। यहां पर ये रेखाएं आपको यहां पर इस प्रकार से दिखाई देंगी, ठीक ना, ये रेखाएं आप देखिएगा, यहां पर देखिएगा रेखाओं के बीच की दूरी अधिक है, लेकिन ध्रुवों पर जब ये मिल रही है तो इनके बीच की दूरी क्या हो जा रही है, न्यून हो जा रही है, शून्य हो जा रही है। आपने मार्केट में कभी कद्दू देखा हो या तरबूज या खरबूज देखे होंगे तो तरबूज एवं खरबूज में ऐसी लाइनिंग बनी होती है, कद्दू में भी बनी होती है। जहां पर कद्दू का या तरबूज खरबूज का ऊपर वाला भाग डंठल होता है, आप देखिएगा सारी रेखाएं वहीं पर जाकर मिल जाती हैं। आप देखिएगा सारी रेखाएं जो है जाती हैं और वहीं पर जाकर मिल जाती हैं। तो देशांतर रेखाओं की अगर हम बीच की दूरी की बात करते हैं, दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी, तो दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी विषुवत रेखा के समीप या विषुवत रेखीय क्षेत्र में या विषुवत रेखा के समीप, विषुवत रेखा के समीप एक सौ ग्यारह दशमलव एक सौ ग्यारह दशमलव कहीं कहीं पर दो तीन लिखा रहता है और कहीं कहीं पर तीन दो, तो तीन दो किलोमीटर होती है। एक सौ ग्यारह दशमलव तीन दो किलोमीटर होती है। विषुवत रेखा के समीप दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी कितनी होती है, एक सौ ग्यारह दशमलव तीन दो किलोमीटर होती है। लेकिन जैसे जैसे ध्रुवों की ओर बढ़ते जाएंगे देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी में कमी आती है और ध्रुवीय क्षेत्रों में पहुंचने पर ध्रुवों पर इनके बीच की दूरी, ध्रुवों पर इनकी बीच की दूरी, ध्रुवों पर इनके बीच की दूरी कैसी हो जाती है? तो ध्रुवों पर इनके बीच की दूरी शून्य हो जाती है। ये आपको याद रखना है। आपसे प्रश्न ऐसा ही पूछ सकता है कि विषुवत रेखा से ध्रुवीय क्षेत्रों की ओर जाने पर देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी में क्या प्रभाव पड़ता है या क्या प्रभाव पड़ता है। तो अगर ऐसा प्रश्न पूछा जाए तो आप कहेंगे इनके बीच की दूरी क्या होती है, घट जाती है, ठीक ना। तो ये तो हो गई देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी। अब अगर हम बात करते हैं कि देशांतर रेखाओं की जो बीच का क्षेत्र है, जैसे अक्षांश रेखाओं के बीच का क्षेत्र था और अक्षांश रेखाओं के बीच के क्षेत्र को हम क्या कहते थे, कटबंध। उसी प्रकार जो देशांतर रेखाएं हैं, देशांतर रेखाओं के बीच के क्षेत्र को क्या नाम दिया जाता है, तो इनके बीच के क्षेत्र को नाम दिया जाता है गोर। कहीं कहीं पर आप गोर शब्द देखेंगे और कहीं कहीं पर आप शब्द देखेंगे गोरे। तो गोर या गोरे इंग्लिश में भी यही यही होता है, जी ओ आर ई। क्या होता है? जी ओ आर ई। तो दो देशांतर रेखाओं के बीच के क्षेत्र को गोर या गोरे कहते हैं, ठीक ना। अब अगली कड़ी आती है कि अच्छा देशांतर रेखाओं, देशांतर, शायद मैं अक्षांश रेखाएं बोल गया, तो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी कितने, बीच की दूरी एक सौ ग्यारह दशमलव तीन दो किलोमीटर और दो देशांतर रेखाओं के बीच के क्षेत्र को हम गोरे कहते हैं। अब बात आती है कि देशांतर रेखाओं की आखिर संख्या कितनी होती है। तो देशांतर रेखाओं की संख्या को समझने से पहले हम क्या करते हैं कि ये जो ग्लोब है, इस ग्लोब को कैंची के माध्यम से इस प्रकार हम काटेंगे और काटने के बाद इसको हम सीधा स्ट्रेट बना देते हैं, इस प्रकार से सीधा हम इसको ऐसे स्ट्रेट बना देते हैं, ठीक है, ऐसे बना देते हैं और बीचों बीच से एक रेखा गुजार देते हैं। बीचों बीच से जो रेखा है, इस रेखा का मान है जीरो डिग्री देशांतर। इस रेखा का मान क्या है, तो इस रेखा का मान है जीरो डिग्री देशांतर। और जो सबसे अंतिम रेखा होती है, इस रेखा का मान है एक सौ अस्सी डिग्री, चूंकि ये पूर्वी गोलार्ध है तो एक सौ अस्सी डिग्री ईस्ट। और जो सबसे अंतिम रेखा यहां पर होगी उसका मान होता है एक सौ अस्सी डिग्री वेस्ट। ये होता है, एक ग्लोब है, ये मानचित्र होता है आपका। यहां पर कई सारी देशांतर रेखा यहां पर खींची रहेंगी, कई सारी देशांतर रेखा यहां पर होती हैं। कितनी होती हैं, तो ये जीरो है, जीरो के बाद एक होगा, फिर दो होगा, तीन होगा, चार होगा, कहां तक पहुंच जाएंगे, एक सौ अस्सी तक। उसी प्रकार यहां पर भी जीरो है, तो जीरो के बाद यहां पर भी एक होगा, दो होगा, तीन होगा, कहां तक पहुंच जाएंगे, एक सौ अस्सी तक। यानी एक से लेकर कहां तक, एक सौ अस्सी तक, तो एक सौ अस्सी देशांतर रेखा यहां पर हो जाएंगे। और एक से लेकर एक सौ अस्सी तक, तो एक सौ अस्सी देशांतर रेखा यहां पर हो जाएंगी। यानी पूर्वी गोलार्ध में एक सौ देशांतर रेखाएं और पश्चिमी गोलार्ध में भी एक सौ देशांतर रेखाएं तो एक सौ अस्सी देशांतर रेखा है पूर्वी गोलार्ध में और एक सौ अस्सी देशांतर रेखा पश्चिमी गोलार्ध में। और एक बाबू ए भी तो है जिसको हम जीरो डिग्री देशांतर कह रहे हैं या प्रधान यामोत्तर रेखा, इंग्लिश में प्राइम मेरिडियन लाइन कहते हैं, तो इसको भी जोड़ लेंगे तो ये आंकड़ा आपका निकल के आता है तीन सौ इकसठ, थ्री सिक्स वन। कितना आंकड़ा निकल के आता है? तीन सौ इकसठ। अर्थात देशांतर रेखाओं की संख्या कितनी है? तो हम कह सकते हैं देशांतर रेखाओं की संख्या तीन सौ इकसठ है। लेकिन बाबू ये वाली बात यहां पर जो ये आया है न्यूमेरिकल नंबर जो यहां पर आया है ये रॉन्ग है, ये रॉन्ग है। ये रॉन्ग इसलिए है, हमारी पृथ्वी ऐसी थोड़ी ना है, ये तो मैंने आपको समझाने के लिए बताई है। पृथ्वी कैसी है? पृथ्वी हमारी गोल है। जब इसको आप ऐसे, इस मानचित्र को आप ऐसे गोल करते हैं तो जैसे ही हम मानचित्र से ग्लोब बनाते हैं, ये एक सौ अस्सी डिग्री जो देशांतर है पूरब और जो एक सौ अस्सी देशांतर है पश्चिम, ये दोनों देशांतर आपस में मिल जाते हैं, ये दोनों देशांतर रेखाएं आपस में मिल जाती हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि एक सौ अस्सी डिग्री ईस्ट देशांतर रेखा और एक सौ अस्सी डिग्री वेस्ट देशांतर रेखाएं दो देशांतर रेखाएं नहीं हैं, बल्कि एक ही देशांतर रेखा है, बल्कि एक ही देशांतर रेखा है। तो अगर एक गोलार्ध में हम एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर रेखाएं लिखते हैं, एक सौ अस्सी देशांतर रेखाएं लिखते हैं, तो अगले गोलार्ध में हमें एक कम लिखना होगा एक सौ उन्यासी, और एक जीरो डिग्री देशांतर है, तो अब इनकी संख्या निकल के आती है तीन सौ साठ। अब इनकी संख्या निकल के आती है तीन सौ साठ, और यही तीन सौ साठ जो देशांतर रेखा आ रही है यही सही है। तो देशांतर रेखाओं की संख्या तीन सौ साठ होती है। और यहां पर हम लिख सकते हैं कि एक सौ अस्सी डिग्री ईस्ट बराबर एक सौ अस्सी डिग्री वेस्ट, अर्थात एक सौ अस्सी डिग्री एक सौ अस्सी डिग्री एक ही देशांतर रेखा होती है, दो नहीं है बल्कि एक है, एक ही देशांतर रेखा होती है, देशांतर रेखा होती है, ठीक ना। तो इस प्रकार इनकी संख्या कितनी आ जाएगी? इस प्रकार इनकी संख्या आ जाती है तीन सौ साठ, ठीक ना, तीन सौ साठ। अब बात करते हैं कि देशांतर क्या है, देशांतर रेखाएं क्या है, संख्या कितनी है, बीच के क्षेत्र को क्या कहते हैं, इन सब बात के आगे अगर बढ़ते हैं, आखिर हम देशांतर रेखाओं का अध्ययन क्यों करते हैं, आखिर हम देशांतर रेखाओं का अध्ययन क्यों करते हैं? तो बाबू देशांतर रेखाओं के आधार पर हम समय की गणना करते हैं। देशांतर रेखाओं के आधार पर हम समय की गणना करते हैं। और समय की गणना कैसे की जाती है तो यहां पर समझिएगा, ये आपका ग्लोब है, ये आपका ग्लोब है और इस ग्लोब पर एक रेखा है जीरो डिग्री देशांतर। इस ग्लोब पर एक रेखा है जीरो डिग्री देशांतर, और ये जो जीरो डिग्री देशांतर है इसे प्रधान यामोत्तर रेखा कहा जाता है। कहां से होकर गुजरती है? लंदन के ग्रीनविच नामक शहर से होकर गुजरती है। हम लंदन लिख दे रहे हैं। ये जीरो डिग्री देशांतर जिसको प्रधान यामोत्तर रेखा कहते हैं, इसी के आधार पर हम समय की गणना करते हैं। इसी के आधार पर हम समय गणना करते हैं क्योंकि ब्रिटेन से होकर गुजरती है और ब्रिटेन के नाविक या ब्रिटेन के जो राजा महाराजा या जो अधिकारी थे जिन्होंने उपनिवेश स्थापित किए थे, वो किसी भी देश की यात्रा करते थे तो अपने देशांतर रेखा के आधार पर ही यात्रा करते थे और उसी के अकॉर्डिंग समय को मानते थे। आपको हमेशा याद रखना है कि जो जीरो डिग्री देशांतर है, प्रधान यामोत्तर रेखा लंदन से होकर गुजरती है। आगे वाला पार्ट पूरब होता है और पीछे वाला पार्ट पश्चिम होता है। यदि कोई भी देश लंदन के पूरब में है, यदि कोई देश लंदन के पूर्व में स्थित है, लंदन के पूर्व में अर्थात पूर्वी गोलार्ध में स्थित है, तो डेफिनेटली उसका समय लंदन के समय से आगे होगा। क्यों होगा समझाएंगे अभी। और यदि कोई देश और यदि कोई देश लंदन के पीछे स्थित है अर्थात पश्चिमी गोलार्ध में स्थित है, तो डेफिनेटली उसका जो समय है, उसका समय जो है वो लंदन के समय से क्या होगा, लंदन के समय से पीछे होगा। ऐसा इसलिए हो रहा है कि सूर्योदय की घटना पूरब से घटती है, इसलिए पूर्व में सूर्य की किरणें पहले पड़ती हैं और पश्चिम में सूर्य की किरणें बाद में आती हैं। पूर्व में सूर्योदय की घटना पहले घटती है, इसलिए सूर्य की किरणें पहले पड़ेंगी, इसलिए दिन पहले होगा और पश्चिम में रात सॉरी पश्चिम में दिन बाद में होगा। अगर जहां पर दिन पहले हो रहा है अर्थात सूर्योदय की घटना पहले घटित जहां पर हो रही है, वहीं पर सूर्यास्त की घटना भी पहले घटित होगी। तो अगर आपसे पूछा जाए कि सूर्योदय और सूर्यास्त की घटना सर्वप्रथम किस गोलार्ध में घटेंगी, तो पूर्वी गोलार्ध में घटेंगी। और मैंने आपको ये बताया है कि कोई भी देश है यदि वो पूर्वी गोलार्ध में उसका समय लंदन के समय से आगे होगा, और यदि कोई देश है जिसका समय लंदन के जो लंदन से पश्चिम में स्थित है, पश्चिमी गोलार्ध में है, उसका समय क्या होगा, उसका समय लंदन से पीछे होगा। अब समस्या यहां आती है कि अब समस्या यहां आती है कि हमें सर पता कैसे चलेगा कि कोई भी देश लंदन से आगे है या लंदन से पीछे है, तो निष्फिक्र रहिएगा। हमें कैसे पता चलेगा कि कोई भी देश लंदन के आगे है या लंदन के पीछे है? तो बाबू प्रत्येक देश की एक मानक रेखा होती है, प्रत्येक देश की एक मानक रेखा होती है, एक मानक रेखा। लेकिन रूस में अपवाद है, रूस में सात मानक रेखाएं।
लेकिन अधिकांशतः प्रत्येक देश की एक मानक रेखा होती है। जैसे जैसे भारत की मानक रेखा है, और भारत की मानक रेखा का मान कितना है, तो भारत की मानक रेखा है साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट। भारत की मानक रेखा कितनी है? साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट है, जो इलाहाबाद के समीप नैनी, इलाहाबाद के समीप नैनी से होकर गुजरती है। और इसी मानक रेखा के आधार पर हम समय की गणना करते हैं। अब देखिएगा, यदि भारत देश की मानक रेखा साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट है तो यहां पर देखिएगा देशांतर रेखा में क्या लिखा है, ई। ई का मतलब है पूर्वी गोलार्ध, अर्थात भारत जो है वो लंदन से पूर्व में है, और लंदन से पूर्व में है इसलिए डेफिनेटली भारत का समय जो है वो लंदन के समय से क्या होगा, वो लंदन के समय से आगे होगा। अब कितना आगे होगा ये बात की बात है। आपको कोई भी देश दिया जाए उसकी एक मानक रेखा दी जाएगी, और मानक रेखा दी जाएगी तो आप समझ लीजिएगा यदि उसमें ई लिखा है तो पूर्व पूरब में है, पूरब में तो उसका समय लंदन से आगे है, और अगर डब्ल्यू लिखा होगा अर्थात पश्चिम में है, पश्चिम में तो उसका समय लंदन के समय से पीछे होगा। समझ गए? तो देशांतर रेखाओं के आधार पर हम समय की गणना करते हैं। कैसे करते हैं आइए समझाते हैं आपको। <coughs> इसके पिछले वाले वीडियो में हमने बताया था कि पृथ्वी की गति की बात करते हैं, जो पहला एपिसोड मैंने दिया था आपको, तो पृथ्वी की दो गतियां होती हैं। एक गति का नाम है घूर्णन और एक गति का नाम है परिक्रमण गति। एक गति का नाम है घूर्णन गति और एक गति का नाम है परिक्रमण। हम बात करते हैं रहे हैं घूर्णन गति की। घूर्णन गति का मतलब होता है ये पृथ्वी है, ये उसका अक्ष है, पृथ्वी अपने अक्ष के परितः घूमती है। मान लीजिएगा मैं पृथ्वी हूं तो पृथ्वी अपने अक्ष के परितः इस प्रकार से घूमती है, तो पृथ्वी का अपने अक्ष के परितः घूमना पृथ्वी की घूर्णन गति कहलाती है। और पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण ही दिन और रात होते हैं। और दिन और रात कितने समय के होते हैं? तो दिन और रात चौबीस घंटे के होते हैं, ठीक ना। आइएगा, तो यहां पर पृथ्वी की घूर्णन गति यूज करनी है हमें, और उसके लिए हम पहले फॉर्मूला लिखते हैं। पृथ्वी की चाल ज्ञात करते हैं, और पृथ्वी की चाल ज्ञात करने के लिए हम फॉर्मूला लगाते हैं चाल बराबर दूरी बटे समय। पृथ्वी की चाल हम तभी ज्ञात कर सकते हैं जब हमारे पास दूरी और समय हो, जब हमारे पास दूरी हो और साथ ही साथ हमारे पास समय हो। तो देखिएगा, पृथ्वी की घूर्णन गति के आधार पर पृथ्वी एक चक्कर जब लगाएगी, एक चक्कर लगाएगी, तो अगर मैं कहूं कि पृथ्वी जब एक चक्कर लगाएगी तो एक चक्कर लगाएगी तो दिन और रात होंगे, और जब एक चक्कर पृथ्वी लगाएगी तो दिन और रात होंगे, और दिन और रात कितने समय के होते हैं? चौबीस आवर्स के होते हैं। समय निकल गए चौबीस आवर्स। पृथ्वी की घूर्णन गति मैं आपके सामने हूं, ऐसे घूमेगी पृथ्वी आधा चक्कर और यहां पर पूरा चक्कर, मतलब जब पृथ्वी अपने अक्ष पर पूरा एक चक्कर लगाएगी तो वह तीन सौ साठ डिग्री घूमती है। कितना घूमती है? तो वह कितनी दूरी तय करती है? तीन सौ साठ डिग्री।
ये हावर्स है, लेकिन अगर हम चाहें तो इस हावर्स को हम मिनट में परिवर्तित कर सकते हैं, और मिनट में परिवर्तित करने के लिए हम इसमें साठ का गुना कर देंगे। तो <coughs> आप देखिएगा साठ से जीरो से जीरो और छह कितनी बार चला जाएगा, छह बार विभाजित हो जाएगा, और छह से एक चौबीस कितनी बार विभाजित हो जाएगा, चार बार। तो ऊपर एक बचा, एक क्या है, एक एक डिग्री है क्योंकि तीन सौ साठ डिग्री था, और नीचे क्या आ जाएगा, नीचे आएगा चार, चार क्या है, चार मिनट है, चार मिनट है। यहां से हम दो बातें कह सकते हैं बाबू, यहां से बाबू हम दो बातें कह सकते हैं। पहली बात, पहली बात हम कह सकते हैं कि पृथ्वी एक डिग्री घूमने में चार मिनट का समय लगाती है। पृथ्वी एक डिग्री घूमने में चार मिनट का समय लगाती है, पहली बात कह सकते हैं। और दूसरी बात, इसी को हम दूसरी भाषा में कह सक, कह सकते हैं कि पृथ्वी चार मिनट में अपने अक्ष पर एक डिग्री घूर्णन करती है। दोनों बातें कह सकते हैं। फिर से सुनिएगा, पृथ्वी एक डिग्री घूमने में चार मिनट का समय लगाती है, पहली बात। दूसरी बात कि पृथ्वी चार मिनट में अपने अक्ष पर एक डिग्री घूमती है। दोनों बातें सही है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए कि पृथ्वी एक घंटे में पृथ्वी एक घंटे में अपने अक्ष पर कितना डिग्री घूर्णन करेगी, तो बताइएगा यदि एक डिग्री यदि चार मिनट में एक डिग्री घूमती है, कितना, चार मिनट में घूमती है एक डिग्री, तो साठ मिनट में कितना घूमेगी, तो साठ मिनट में कितना घूमेगी, एक गुणा साठ बटे चार, और चार से अगर भागित करेंगे तो कितना बार, पंद्रह बार। तो साठ मिनट बराबर कितना, साठ मिनट बराबर एक घंटा, तो एक घंटे में पृथ्वी अपने अक्ष पर कितना डिग्री घूमेगी, तो एक घंटे में पृथ्वी अपने अक्ष पर पंद्रह डिग्री घूर्णन करती है। कितना घूर्णन करती है, पंद्रह डिग्री। कई बार प्रश्न पूछे गए, कई बार प्रश्न पूछे गए हैं। तो मिनट वाला अब देखिएगा, अब समय ज्ञात करते हैं, तो यहीं पर मैं समय ज्ञात करा देता हूं आपको, यहीं पर समय ज्ञात करना। देखिएगा हमने इतना फॉर्मूला निकाल के रख लिया कि एक डिग्री घूमने में चार मिनट लगते हैं। अब देखिएगा समय कैसे निकालते हैं, तो देखिएगा यदि पृथ्वी एक डिग्री घूमने में चार मिनट का समय लगाती है, बोलो हाँ या ना, बिल्कुल सही सर, एक डिग्री घूमने में चार मिनट लगाती है, तो भारत देश का समय हम निकाल रहे हैं, भारत देश की मानक रेखा साढ़े बयासी डिग्री। यदि एक डिग्री घूमने में चार मिनट का समय लगाती है तो साढ़े बयासी डिग्री घूमने में कितना समय लगाएगी, तो साढ़े बयासी गुणा चार मिनट। और साढ़े बयासी को हम अच्छे शब्दों में क्या लिख सकते हैं, एक सौ पैंसठ बटे दो गुणा चार मिनट।
है ना। इसको आप कर लीजिएगा, एक सौ पैंसठ आता है, दो दूना चार और दूना सोलह, एक सौ चौसठ प्लस एक एक सौ पैंसठ, दो से दो बार कैंसिल, और एक सौ पैंसठ दूना बाबू कितना होता है, तो एक सौ एक सौ पैंसठ दूना होता है तीन सौ तीस, और ये तीन सौ तीस के आ गया मिनट। भाई दो से हमने चार को दो बार कैंसिल कर दिया। अब ये तीन सौ तीस मिनट है, अगर इन तीन सौ तीस मिनट को हमें घंटे में कन्वर्ट करना है तो कितने का भाग देना पड़ेगा, तो साठ का भाग देना पड़ेगा। जीरो से जीरो कैंसिल, छह से कितनी बार चला जाएगा, तो छह से पांच बार चला जाएगा तीस, तीन बचेगा, दशमलव लगाएंगे फिर पांच बार जाएगा, पांच दशमलव पांच, पांच दशमलव पांच घंटा हावर्स, और पांच दशमलव पांच को हम क्या लिख सकते हैं, साढ़े पांच घंटे। तो साढ़े पांच घंटे निकल के आ गया भारत का समय। अब भारत की मानक रेखा अगर गौर से देखिएगा तो भारत की मानक रेखा के आगे ई लिखा है। भारत की मानक रेखा कितनी है, साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट है, और अगर इसके आगे ईस्ट लिखा है मतलब ये पूर्वी गोलार्ध में है, और यदि पूर्वी गोलार्ध में है तो इसका समय डेफिनेटली लंदन के समय से आगे होगा। और हम जानते भी हैं कि भारत का समय लंदन के समय से कितने घंटे आगे है, तो ये हो गया साढ़े पांच घंटे आगे। कितना हो गया आगे। और मान लीजिएगा यहीं पर हम लिख दें कि भारत की मानक रेखा मान लीजिएगा ऐसा होता है साढ़े बयासी डिग्री वेस्ट होती, तो हम कहते समय तो इतना ही आएगा, लेकिन ये समय जो होगा वो लंदन के समय से पीछे होगा। ये समय जो होगा वो लंदन के समय से क्या होगा, वो लंदन के समय से पीछे होगा। तो किसी भी देश का समय हम इसी आधार पर निकालेंगे। कुछ नहीं करना है, जो भी मानक रेखा दी जाएगी चार का गुणा करना है, और जब घंटे में परिवर्तित करना होगा तो साठ का भाग दे देना है, या यहीं पर जो भी मानक रेखा दी जाएगी उसमें कितने का गुणा कर देना है, <coughs> गुणा नहीं करना बल्कि उसमें पंद्रह का भाग दे दीजिएगा तब भी आ जाएगा। भाई हम बाद में तो भाग देंगे ही, ठीक ना। अब अगली बात समझिएगा बाबू, मैं पृथ्वी ग्लोब मानचित्र बना रहा हूं मैं, ठीक ना, ग्लोब नहीं मानचित्र बना रहा हूं, इस प्रकार से है, और यहां से एक रेखा गुजरती है जीरो डिग्री देशांतर। बहुत सारी रेखाएं मैं नहीं बनाऊंगा, बस इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैं आपको समझाने के लिए बना रहा हूं। देखिए मान लीजिए जीरो डिग्री है, जीरो डिग्री के बाद मान लीजिएगा यहां पर एक डिग्री होगा, कहीं पर एक डिग्री, क्योंकि पूर्वी गोलार्ध है तो पूरा हो जाएगा। मान लीजिएगा यहां पर दो डिग्री होगा, यहां पर समझाने के लिए बना रहा हूं, तीन डिग्री है, चार डिग्री है, पांच डिग्री है, और इसी प्रकार यहां पर एक सौ उन्यासी डिग्री है, और ये कौन सा हो जाएगा, ये वाला एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक ना। इस प्रकार से देशांतर रेखाएं। तो आपको याद रखना है बाबू कि प्रत्येक देशांतर रेखा के मध्य में, प्रत्येक देशांतर रेखा के मध्य में चार मिनट का अंतर होता है। ये तो मैंने पढ़ाया आपको कि एक डिग्री घूमने में पृथ्वी को चार मिनट लगते हैं या पृथ्वी चार मिनट में एक डिग्री घूमती है, अर्थात एक डिग्री देशांतर के मध्य में चार मिनट का अंतर होगा। अब देखिएगा, बात समझिएगा, यदि एक जीरो डिग्री और एक के मध्य में चार मिनट का अंतर, एक और दो डिग्री के मध्य में चार का अंतर, दो और तीन के मध्य में चार का अंतर, चार और पांच के मध्य में चार का अंतर, इस प्रकार से आप चलते जाइए। कितनी रेखाएं हैं? एक सौ अस्सी रेखाएं हैं, और इसमें अगर चार का गुणा करेंगे, एक सौ अस्सी रेखाएं, चार मिनट का अगर गुणा करेंगे तो ये तीन सौ साठ मिनट आ जाएगा, और तीन सौ साठ मिनट को अगर हम साठ से भाग देंगे तो ये कितना निकल के आ जाएगा? ये निकल के आ जाएगा छह। कहने का मतलब है कि बाबू जीरो डिग्री से लेकर और सबसे अधिकतम एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर तक कितने घंटे का अंतर पाया जाएगा? छह घंटे का। कितना? छह घंटे का। उसी प्रकार दक्षिणी गोलार्ध में भी ऐसा ही होगा, एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री, और यहां पर अंतिम में एक सौ अस्सी डिग्री होगा, तो यहां पर भी जीरो से लेकर एक सौ अस्सी तक यहां पर भी कितना घंटे का अंतर पाया जाएगा? छह घंटे का। अब अंतर क्या है? अंतर ये है कि जो ये छह घंटे होंगे ये लंदन के समय से, लंदन है ये जीरो डिग्री पर, ये छह घंटे का समय यहां पर ये लंदन के समय से आगे होगा और ये लंदन के समय से पीछे होगा। सपोज that बाबू, मैं अगर कहता हूं कि बाबू लंदन में दोपहर के बारह बजे हैं, मैं कहता हूं कि लंदन में दोपहर के बारह बजे हैं, तो बताइएगा एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर पर कितना बजेगा? आप कहेंगे सर छह घंटे आगे है, तो बारह में छह घंटे जोड़ेंगे तो यहां पर शाम के कितने बजे होंगे? शाम के छह बज रहे होंगे। और यहां पर चलेंगे तो आप कहेंगे सर छह घंटे पीछे जाना है, तो बारह से अगर छह घंटे पीछे जाएंगे तो एक सौ अस्सी डिग्री जो डब्ल्यू रेखा है, डब्ल्यू यहाँ पर सुबह के कितना बजेगा? छह। और अगर आप गौर से देखेंगे एक सौ अस्सी डिग्री वेस्ट से लेकर एक सौ अस्सी डिग्री ईस्ट तक कुल मिला के कितने घंटे का अंतर होगा? छह घंटे ए और छह घंटे ए, अर्थात बारह घंटे का। क्वेश्चन में एग्जामिनर ने क्वेश्चन पूछा है एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर ईस्ट से एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर वेस्ट तक लगभग कितने घंटे का अंतर पाया जाता है? तो बारह घंटे का अंतर पाया जाता है। छह घंटे यहां पर हो गए और छह घंटे यहां से हो गए, ठीक ना। अब अगर मैं ये कहूं कि कोई व्यक्ति एक सौ अस्सी डिग्री डब्ल्यू से एक सौ अस्सी डिग्री ईस्ट की ओर आ रहा है तो दिन उसका क्या होगा? यहां पर अधिक समय होगा, वहां पर कम समय होगा। यदि वो यहां पर सुबह के वो छह बजे चलेगा तो तब यहां पर शाम के छह बजेंगे, और उसे यात्रा करने मान लीजिए बारह घंटे लगते हैं, तो जब वो यहां पर आएगा तो यहां का दिन अलग हो जाएगा और यहां का दिन अलग हो जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक में इसको हम पढ़ लेंगे फिर, समझ गए।
सारे क्वेश्चन पूछे गए। दो देशांतर रेखाओं के बीच में कितने समय का अंतराल होता है? चार मिनट का अंतराल होता है, ठीक ना। अब देखिएगा सर क्वेश्चन कैसे पूछता है। क्वेश्चन ऐसे पूछता है, क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि कोई ए नाम का शहर है और ए नाम के शहर की मानक रेखा है पचहत्तर डिग्री ईस्ट, और एक बी नाम का शहर है, इस बी नाम के शहर की मानक रेखा है साठ डिग्री डब्ल्यू। कह रहा है कि लंदन के सापेक्ष, लंदन के सापेक्ष, लंदन में सुबह के आठ बज रहे हैं, लंदन में सुबह के यदि आठ बज रहे हैं तो ए देश जिसकी मानक रेखा पचहत्तर डिग्री ईस्ट और बी देश जिसकी मानक रेखा साठ डिग्री वेस्ट, इन दोनों पर समय क्या क्या होंगे। आपको कुछ नहीं करना है प्यारे बाबू, आपको बाबू कुछ नहीं करना है। जो भी रेखा दी जाएगी, चूंकि एक डिग्री घूमने में पृथ्वी समय लगाती है चार मिनट, तो पचहत्तर डिग्री घूमने में कितना समय लगाएगी? तो आप कुछ नहीं करेंगे, पचहत्तर गुणा चार करेंगे तो ये मिनट आ जाएंगे, और पचहत्तर गुणा चार अगर करते हैं बाबू तो ये आता है आपके कितने, तीन सौ मिनट। और जब इसमें घंटे में कन्वर्ट करेंगे तो कितने का भाग दे देंगे, तो साठ का भाग दे देंगे, और साठ से आप देखेंगे कितनी बार विभाजित हो जाएगा ये पांच घंटे, तो यहां पर निकल गया है पांच घंटे। उसी प्रकार अगर साठ डिग्री का करते हैं तो एक डिग्री घूमने में लगते हैं चार मिनट, तो साठ डिग्री घूमने में कितने लगेंगे, तो साठ डिग्री घूमने में लगेंगे साठ गुणा चार, साठ गुणा चार मिनट, और साठ गुणा चार मिनट बराबर कितना, दो सौ चालीस मिनट। और इसे घंटे में कन्वर्ट करेंगे तो साठ का भाग दे देंगे, और जब साठ का भाग दे देंगे तो ये कितना आ जाएगा, तो ये निकल के आ जाएगा चार घंटे। कितना निकल के आ जाएगा बाबू, तो बाबू ये निकल के आ जाएगा चार घंटे। अब देखिएगा यहां पर बी देश कह रहा है, तो बी देश की मानक रेखा में डब्ल्यू लिखा है, तो डेफिनेटली है कि डब्ल्यू लिखा है तो यहां का समय पीछे होगा। लंदन में आठ बज रहा है, आठ, और यहां पर चार घंटे, अर्थात चार घंटे समय पीछे होगा, तो आठ में से अगर चार घंटे पीछे करेंगे तो यहां पर सुबह के कितने बज रहे होंगे, सुबह के यहां पर चार बजेंगे लंदन के सापेक्ष, यहाँ पर सुबह के चार बजेंगे। और यहाँ पर चूंकि ईस्ट लिखा है यानी समय आगे है, तो यदि लंदन में आठ बज रहे हैं तो इसका समय पांच घंटे आगे होगा, आठ के बाद नौ, दस, ग्यारह, बारह, एक, तो यहाँ पर ए देश में लंदन के सापेक्ष दोपहर का कितना बज रहा होगा, दोपहर का एक बजेगा, एक बजे, और यहाँ पर सुबह के चार बज रहे होंगे, चार बजे। बोलो समझ में आ गई? तो कोई भी मानक रेखा दी जाएगी आपको, सबसे पहले हमें देखना है कि पूरब में है या पश्चिम में है, और उसमें चार का गुणा साठ का भाग करना है। बकाया पूरा मैंने बताया आपको, यदि पूरब में है तो समय जोड़ देना है, पश्चिम में है तो समय माइनस कर देना है। घड़ी देखनी तो आती होगी, इतना तो कर ही लेंगे।
बोलो भाई क्लियर है? क्लियर है तो यहां पर देखिएगा सुपर टेट इसी मेहनत के साथ, बिना रुके इसी मेहनत के साथ आपको पढ़ाया जाएगा। ये हमारा WhatsApp नंबर है nine one two five four two three nine three six. इस नंबर पर आपको केवल WhatsApp के माध्यम से STET Entry लिखकर सेंड कर देना है। हमारे काउंसलर जो हैं वो आपसे कांटेक्ट करेंगे और आपको एडमिशन की प्रक्रिया बताएंगे। आइएगा जल्दी से हमारे साथ जुड़िएगा और इक्यावन हजार जो पद आ रहे हैं उनमें अपने लिए एक सीट सुनिश्चित कर लीजिएगा, उनमें अपने लिए एक सीट सुनिश्चित कर लीजिएगा, ठीक है ना। तो आज के एपिसोड में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you.